नमस्कार my YouTube family, welcome back my channel. कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज के व्लॉग की स्टार्टिंग हो गई है। जैसा कि मैं डेली व्लॉग की स्टार्टिंग करती हूँ, सुबह के व्लॉग की वो करती हूँ। सुबह पहले पानी, गर्म पानी एक गिलास पीती हूँ। तो यहाँ पे मैंने पानी चढ़ा दिया है और साथ के साथ मैंने सब्जी कट करना भी शुरू कर दिया है। गोभी वगैरह रात को ही काट के रख दी थी और आलू मैंने छील के रख दिए थे और सिर्फ कट करने थे। तो चलिए मैं आज को आज आपको अपना जो मेरा थॉट्स है वो बताती हूँ। आज के थॉट्स की स्टार्टिंग करते हैं हम। तो आज का मेरा जो थॉट्स है वो ये है कि हमें ना ज़िंदगी में चाहे कितने भी दुख आए, कुछ भी आए, कभी भी दुखी नहीं होना है, हमेशा खुश रहना है। क्योंकि खुश रहने से ना बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। ये आपको भी पता होगा कि लोग मतलब हंसने के लिए, ज़बरदस्ती हंसने के लिए पार्क में जाते हैं हंसने के लिए, और मतलब कहते हैं ना कि चिंता चिंता चिता के समान होती है। और खुश रहने से इंसान की उम्र लंबी हो जाती है और फेस पे भी ग्लो रहता है सब कुछ।
के लिए सिर्फ प्याज काटने होते हैं तो वो काट के लहसुन ना मैं मोटे वाला लाती हूँ, जो मोटे वाली फलियाँ होती हैं ना, इस लहसुन भी महंगा हो गया है तो अस्सी मतलब सत्तर रुपये पाव तो वो जो छोटी छोटी फलियों वाला होता है वो था, और नब्बे रुपये पाव था।
और वैसे भी अगर हम चिंता करेंगे या चिंता करने से अगर कोई काम ख़राब हो रहा है, हमारी चिंता करने से कौन सा वो ठीक होने वाला है, या हमारे दुखी रहने से कौन सा दुख कम होने वाला है, तो इससे बेस्ट तरीका तो यही है कि हम खुश ही रह लें।
जो मोटी मोटी फलियाँ होती है, जो दो फलियाँ डालो तो एक गड्ढे के बराबर हो जाती हैं, वो तो मैंने नब्बे रुपये का लिया है क्योंकि टाइम ही नहीं होता सुबह इतनी देर बैठ के लहसुन छीलते रहो, तो दो फलियाँ काट के वो फटाफट छील देती हूँ मैं।
हाँ, वो बात अलग है कि जब ज़्यादा कुछ सीरियस हो जाता है तो इंसान को दुख तो होता ही है, ऐसा नहीं होता कि दुख नहीं होता, लेकिन हमें अपनी तरफ से ना ये कोशिश करनी चाहिए कि हमें अपनी लाइफ में हमेशा जितना हो सके खुश रहना चाहिए, तभी हमारी लाइफ आसान हो पाएगी।
और प्याज भी दो, प्याज मैं ना क्या करती हूँ कि सुबह ही काटती हूँ, रात को इसलिए नहीं काटती क्योंकि कहते हैं कि प्याज को ना रात को कट करके नहीं रखना चाहिए, वो जितने भी जर्म्स होते हैं ना वो आ, मतलब जो आसपास के कीटाणु, मैंने एक दो वीडियो में देखा था यूट्यूब में, वो अपनी तरफ ऑब्जर्व कर लेता है, मतलब कि ख़राब हो जाते हैं वो प्याज, उसके ऊपर सारे जर्म्स आ जाते हैं, तो इसलिए प्याज सुबह ही काटती हूँ मैं।
क्योंकि अगर हम दुखी रहेंगे ना तो दुख दुख में ज़िंदगी एक बोझ सी लगने लग जाती है। जिस काम को भी करो आप खुशी से करो, पूरे मन से करो, ये नहीं कि बस अनमने मन से किया वो काम और मन ही नहीं है और दुखी दुखी ये क्या है वो क्या है, चिड़चिड़ापन ये वो, तो सब कुछ ये एक लाइफ में ना जीना मुश्किल हो जाता है ना, जैसे इस तरीके से उस तरीके से हो जाता है।
और जो भी मतलब हरी मिर्च, प्याज, लहसुन वगैरह, अदरक सब कुछ सुबह होता है, बाकी की सब्जी रात को काट के, और जो काली पड़ने वाली सब्जी होती है जैसे घिया, घिया भी सुबह ही काटती हूँ, बैंगन वगैरह सुबह काटती हूँ, और बाकी सारी सब्जियाँ जैसे पेठा वगैरह ये सब कुछ रात को ही काट के रख देती हूँ।
तो हमें अपनी लाइफ में छोटी छोटी खुशियाँ ढूंढनी चाहिए खुश रहने के लिए। तो कैसा लगा मेरा ये थॉट्स बताइएगा ज़रूर, और आप अपनी राय भी इस बारे में ज़रूर दीजिएगा। तो आज के व्लॉग में मैं यहाँ पे सुबह सुबह ये व्लॉग स्टार्ट कर दिया था।
और इतना काम करके फिर मैं रात को सारी सेटिंग वगैरह जैसे कि पहले मैंने वीडियो में दिखाया था वो भी करके रख ली हूँ।
तो यहाँ पे सब्जी तो मैंने रात को जैसा कि बताया था कट करके रख ली थी।
तो अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दी है सब्जी बनाने के लिए।
तो मैं यहाँ पे चढ़ा रही हूँ सब्जी, और सुबह सुबह ही सारे काम स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि सुबह ये चार बजे मैं उठ जाती हूँ, इतनी ठंड पड़ रही है और तबीयत भी ख़राब हो रही है।
और यहाँ पे ये देखिए लहसुन जो मैं कह रही थी ना मोटे वाला, सिर्फ दो ही फलियाँ काफ़ी हो जाएंगी इसमें। तो चलिए मैं पहले बना लेती हूँ यहाँ पे सब्जी।
आपको मेरी आवाज़ से ही लग रहा होगा कि मेरा गला बिल्कुल बैठा हुआ है। दो दिन दवाई लेके आई थी, तबीयत थोड़ी ठीक हो गई थी, फिर उसके बाद फिर से अब आज गला ख़राब, कोल्ड वगैरह फिर से हो रहा है। वो सुबह मैंने बाल धो लिए, बाल धोने के बाद जैसे जाती हूँ ना स्कूटी पे तो वो ठंडी हवा लगी और केप ले जाना भी मैं भूल गई, तो वहाँ पे जैसे ठंड लग गई, तो अब फिर वही तबीयत ख़राब हो रही है, फीवर सा फील हो रहा है। तो मैंने सोचा ये व्लॉग बना रख बनाया था सुबह, तो इसको एडिट करके पहले डाल देती हूँ मैं, फिर थोड़ा आराम कर लूँगी। वैसे लगता नहीं है मुझे आराम करने का टाइम मिलेगा, क्योंकि बच्चों के एग्ज़ाम चल रहे हैं, इनकी पढ़ाई भी हो जाती है, सारा काम हो जाता है।
और फिर शिवाय की भी तबीयत ख़राब हो रही है, इसको फीवर मतलब अभी फीवर की दवाई दे रही हूँ। जैसे हर छः घंटे में फीवर चढ़ता है ना इसे, तो छः घंटे में, हर छः घंटे में अभी इसे पैरास्टामोल दे रही हूँ, जो सिरप आता है वो मेटकॉफ का, वो दे देती हूँ। अभी वो बंद होगा तभी पता चलेगा इसका फीवर कैसा है, लेकिन खांसी अभी बहुत है, इसको खांसी भी हो रही है। आ, पता नहीं क्या हो रहा है आजकल ना, यही हो रहा है कि जिसको एक बार फीवर खांसी जुकाम हो गया ना उसको ठीक ही नहीं हो रहा। अगर ठीक होता है तो एक दो दिन के लिए ठीक होता है, वो फिर से हो जाता है। सबके साथ यही हो रहा है। हमारे मतलब मेरी नॉन में जितने भी हैं ना, जिनको भी खांसी जुकाम या फीवर हुआ है, मतलब एक बार हुआ है, फिर अगर ठीक भी होता है एक दो दिन के लिए होता है तो फिर से हो जाता है, फिर से फीवर। और बच्चे जहाँ मैं स्कूल में जाती हूँ बच्चों के साथ भी यही हो रहा है, पता नहीं मौसम ऐसा चल रहा है या। और सबसे बड़ी बात अब तो ये भी सुनने को मिल रहा है कि कोरोना वापस आ रहा है, कि केरला में जैसे कई केस मिले हैं कोरोना के, अब उसका मतलब वो अपडेट होके आ रहा है, कोई नया वायरस, नाम याद नहीं है मुझे, वो होके आ रहा है। अब पता नहीं क्या होने वाला है, ये भी नहीं पता कुछ, वो भी टेंशन है। और बच्चों को, शिवाय को जब से खांसी जुकाम हुआ है ना, तो तब से मैं इन दोनों को स्कूल भेजती हूँ ना तो मास्क लगा के भेजती हूँ, बिना मास्क के नहीं भेजती हूँ। अब पता नहीं ये स्कूल में जाके मुझे जहाँ तक लगता है मास्क उतार देते हैं, इनसे पूछती भी हूँ, आराध्या तो पक्का उतार देती है, शिवाय भी थोड़ी बहुत देर पहनता है, ये भी उतार देता है। और अब क्या कर सकते हैं, मतलब सेफ्टी जितनी बरती जा सकती है उतनी तो बरत सकते हैं। आप भी अपने बच्चों के साथ या अपने साथ सेफ्टी बरतिए। और मौसम भी कुछ ऐसा हो रहा है क्योंकि पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ दिल्ली एरिया में, तो आपने सुना भी होगा कि बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है। हम फरीदाबाद में रहते हैं तो दिल्ली टच है, तो मतलब बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है यहाँ पे। अगर तबीयत किसी की ना हो रही हो ना ख़राब, यहाँ पे आके ज़रूर हो जाएगी ख़राब। तो अब जैसे ही सर्दियों की छुट्टियाँ होंगी ना बच्चों की और स्कूल की, तो मेरी प्लानिंग है स्कूल मतलब गांव जाने की राजस्थान में, तो वहाँ पे रह के आएंगे और देखते हैं थोड़ा धूप वूप मतलब गर्मी मौसम सही होता है वहाँ पे। तो यहाँ पे मेरी सब्ज़ी बन मैंने चढ़ा दी है और यहाँ पे आटा भी लगा लिया है। और अब बनाऊंगी रोटी। रोटी बनाने के बाद फिर मुझे डस्टिंग करनी है, झाड़ू लगानी है और फिर इनको बच्चों को स्कूल के लिए तैयार करना है और शिवाय को दवाइयाँ देनी है। मैं सबसे बड़ा टास्क होता है कि इसको दवाइयाँ पिलाना, क्योंकि ये पीता नहीं है और इसकी दवाइयाँ हैं कम से कम तीन से चार सिरप हैं दवाइयों के, वो पिलाना। और फिर इसको नेबुलाइज़ भी करना पड़ता है क्योंकि खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है और बिना नेबुलाइज़ के ठीक नहीं होता। और लिवोलिन या ब्यूटीसोल दोनों जो कैप्सूल आते हैं, दोनों को ही, दोनों से ही नेबुलाइज़ करना पड़ता है, क्योंकि इसकी ना शुरू से हैबिट बन चुकी है कि जब तक दोनों से नेबुलाइज़ ना करो तब तक इसकी खांसी ठीक ही नहीं होती है। और सुबह शाम दोपहर और बीच में तो मैंने दोपहर में भी करना शुरू कर दिया था क्योंकि इसकी खांसी ना तेज़ हो गई थी। तो अब इसका मतलब वो सारा काम मैं निपटाऊंगी। और यहाँ पे मेरा किचन का काम तो हो चुका है, बाकी किचन की सफाई रह गई है। तो यहाँ पे अब मैं आ गई हूँ, झाड़ू लगा लिया था मैंने और।
पोछा तो नहीं लगाया था अभी और इनके टिफ़िन वगैरह पैक कर दिए थे बच्चों के। फिर यहाँ पे आ गई मैं इनको तैयार करने के लिए। यहाँ पे इन्होंने नहाने से पहले यहाँ पे कपड़े सारे यहीं उतार दिए थे और फिर इनको नहलाया। शिवाय को तो नहीं नहलाया है क्योंकि इसकी तबीयत ख़राब हो रही है तो इसलिए इसको नहीं नहलाया। इसको मुँह हाथ धुला के ब्रश करवा के ऐसे ही इसके कपड़े चेंज कर दिए हैं और आराध्या यहाँ पे नहा के आई है। और इस अब पहले हम ये ना हेल्प करवा देते हैं मेरी बच्चों को तैयार करने में, क्योंकि आपको पता है कि सर्दियों में बच्चों के ना बहुत सारे कपड़े इनको ऊपर नीचे पहनाने पड़ते हैं, उनमें भी टाइम लगता है। फिर क्या नाम है इसकी, इनकी दवाइयाँ वगैरह मतलब बहुत टाइम लग जाता है तैयार करने में और ये मेरी उसमें हेल्प करवा देते हैं। और अभी टाइम हो रहा है, मैंने जब ये व्लॉग स्टार्ट किया था तब हो रहे थे साढ़े चार हो रहे थे, अभी टाइम हो रहा है सात बज चुके हैं और सात बज चुके हैं तो अब मुझे इनको भी तैयार करना है। नाश्ता वगैरह भी हमारा हो चुका है और अब मुझे इनको तैयार करने करके फिर पोछा लगाना है, फिर नहा के खुद तैयार होना है, फिर स्कूल जाना है मुझे।
और टाइट कर लेता हूँ ताकि तू ना खोल पाए।
तो यहाँ पे मैंने इनको ये शिवाय को इन्होंने कपड़े पहना दिए पहले और आराध्या यहाँ पे पहन रही है कपड़े और शिवाय को मैंने कुछ दवाई दे दी है और कुछ मैं ना इसको ये निमोलाइज के लिए कैप्सूल डाल रही हूँ भाप देने के लिए।
खोल दे।
इससे ना इसको जैसा कि मैंने बताया कि इसे जल्दी राहत मिलती है। तो यहाँ पे आराध्या अपने कपड़े पहनने में लगी हुई है और शिवाय को निमोलाइज दिया है मैंने यहाँ पे। फिर इसने बोला मेरी कंघी कर दो, क्योंकि मैंने इसे बोला पहले शर्ट पहन ले मैं तेरी कंघी कर देती हूँ, फिर मुझे पोछा लगाने जाना है।
और दूसरी आँख में क्या था?
फिर मुझे याद आया कि यहाँ पे शिवाय को ना मैंने खांसी की दवाई नहीं पिलाई है, तो यहाँ पे फिर मैं इसको पिलाने लग गई खांसी की दवाई।
चल तू मेरे को एक दे दे।
और जैसे ही पिलाई ना इसने एकदम से उल्टी करने वाली थी, थोड़ी सी निकाल भी दी थी।
इसको इस कंघी को खोल के भी देखा एक घंटे
फिर मैंने इसका मुंह वगैरह साफ़ करवाया, हाथ वगैरह साफ़ करवाया, शुक्र है ज़्यादा नहीं करी इसने उल्टी, नहीं तो पूरे कपड़े गंदे हो जाते हैं।
लग गई।
और फिर अब मुझे आराध्या की कंघी करके फिर मुझे जाना है पोछा लगाने, फिर पोछा लगा लूँगी, इतने ये भी तैयार हो जाएंगे, शिवाय भाप भी ले लेगा।
क्या कर रहा है? खोलने के लिए बंद करने के लिए।
फिर मैं इनको जो भी आईडी कार्ड, हैंकी, मास्क वगैरह सब कुछ दे के फिर ये स्कूल चले जाएंगे।
तक
उसके बाद मैं जाऊंगी नहाने के लिए, नहा के ना मैं सीधा फिर स्कूल के लिए निकल जाऊंगी।
बंद करूँगा।
और मेरे साथ मेरी तबीयत इसलिए ठीक होने में नहीं आ रही क्योंकि नहा के अब जैसे भाग भाग के काम कर रही हूँ तो पसीना आ जाता है, फिर नहा के फिर फटाफट एकदम स्कूल नहाते ही फटाफट पाँच मिनट के अंदर ही स्कूल भाग जाती हूँ।
और मैं खोलूँ? हाँ।
तो ये होता है कि ठंडी हवा नहा के एकदम से ठंडी हवा लगती है स्कूटी पे, तो उससे मेरी तबीयत ठीक होने में नहीं आ रही है, पता नहीं कब ठीक होगी।
और अगर मेरे से खुल जाते तो तू छीनेगा।
और सर्दियाँ अभी हैं एक दो महीने की, चलो दस पंद्रह दिन की जब छुट्टियाँ पड़ेंगी सर्दियों की तब देखते हैं थोड़ी बहुत हो जाएगी तबीयत सही।
अगर तू खोल लेगी तो तेरी बात भी बंद कर और तू बंद
तो अभी यहाँ शिवाय मेरे पास बैठा हुआ है और ये खांस रहा है बहुत तेज़ तेज़।
बहुत हार्ड है, धीरे से भी खुल
तो आज का व्लॉग मैं अभी सुबह वाला तो यहीं ख़त्म करती हूँ, फिर जब आऊँगी स्कूल से मतलब तब आपको दिखाऊंगी कि मेरे क्या क्या काम हैं। काम तो वही नॉर्मल होते हैं सबके जो होते हैं कि स्कूल से आके चाय बनाओ, चाय पियो, तो हेलो गाइस, अभी हो रहे हैं शाम के पौने सात हो गए हैं, शाम के नहीं रात के। और यहाँ पे आराध्या और शिवा कर रहे हैं पढ़ाई। शिवा की तबीयत ख़राब हो रही है, मैं इसे फीवर हो रहा था बहुत ज़्यादा और इसे खांसी भी हो रही है, लेकिन क्या करें, इसके एग्ज़ाम भी चल रहे हैं, छुट्टी भी नहीं करवा सकते। तो इन दोनों का है कल का कौन सा एग्ज़ाम है आराध्या, तुम बताओ, इधर देख, कौन सा एग्ज़ाम है?
Math.
और शिवाय, शिवाय आपका कौन सा एग्ज़ाम है?
Huh? Math.
तो दोनों का मैथ्स का एग्ज़ाम है। तो यहाँ पे मैं इनको पढ़ा रही थी। तो अब मैं जा रही हूँ खाना बनाने के लिए। खाने में देखती हूँ क्या सब्ज़ी बनाती हूँ। और हमारे यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है, मतलब किचन में काम करने का मन ही नहीं कर रहा है कि <coughs> तबीयत भी ख़राब हो रही है।
और फिर one minus two, one minus
कल इतनी ठंड नहीं थी, आज बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है बाहर। और अब जाऊंगी फटाफट, देखती हूँ क्या बनाना है फटाफट किचन में जाके बस फटाफट सारा काम निपटा के खाना वाना बना के और एकदम खा के और बर्तन वर्तन धो के फटाफट घुस जाऊंगी रजाई में।
three minus five minus Answer eleven.
तो यही होने वाला है।
Piggy, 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 bam.
और आज की वीडियो भी मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
Nine four कितना होता है? Sabir has puffy cake.
तो बाय my youtub family, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट vlog के साथ।
No.